आप भी सोचोगे आज भैया क्या कहने आए हैं ऐसा। अभी जस्ट अभी का एक इंस्टेंट, एक इंसिडेंट हुआ। मैं अपने घर के बाहर निकला, गली में से होता हुआ अपने avss सेंटर की तरफ आ रहा था। पीछे से एक गाड़ी आई और मेरी स्कूटी के पास रुकी। मैं एक बिटिया उतरी जो मेरी ही एक स्टूडेंट है। उतरने के बाद उसने मेरे से कुछ बातें करी कि सर आज मेरा एग्ज़ाम है जेईई का, थोड़ा डर भी लग रहा है, किस तरीके से करूँ। उसके बाद अपनी सारी बातें शेयर करने के बाद लास्ट में उसने जब पैर छुए, मैं बहुत ज़्यादा भावुक हो गया और उस भावुकता में मैं इस बात को अपने अंदर तक ना रख के आज आपके साथ शेयर करने आया हूँ। जब एक बिटिया ने एक पैर छुए तो मेरे लिए बहुत, अ, वो पल ऐसा था कि मैं उसे बयां अपने शब्दों में नहीं कर सकता, पर सिचुएशन कुछ ऐसी रही कि मन से बहुत सारे आशीर्वाद ऐसे थे कि रिज़ल्ट इसका बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए। पर पॉइंट क्या था कि इस पूरी जर्नी में जो मैंने महसूस किया वो ये था कि एक अध्यापक जो बच्चों के साथ अपना हंड्रेड परसेंट जब दे रहा होता है तो बच्चों का विश्वास उस टीचर के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ जाता है। मुझे ये तक पता चला कि वो सिर्फ आज स्पेशली एग्ज़ाम जाने से पहले मेरे से मिलती हुई जा रही थी, जिसमें कि उसने मेरा काफ़ी देर तक पीछा किया स्कूटी का कि मैं उस, मेरे को वो कैच कर सके और आराम से अपनी बातों को रख सके और उस आशीर्वाद को ले सके। बच्चों, ये एक इंसिडेंट एक छोटी सी बात को ये ज़रूर निर्धारित कर रहा है कि कहीं ना कहीं बच्चों की जो भावनाएं हैं वो अपने अध्यापक के साथ और अपने पेरेंट्स के साथ कुछ इसी तरीके से जुड़ी हुई हैं कि आप अपना जब बेस्ट दे रहे होते हैं तो आपको ब्लेसिंग्स की भी नीड होती है। पर बच्चों, इतना सिंपल सी बात मैं कहूँगा कि आपके साथ ब्लेसिंग्स हर टीचर की आपके साथ जुड़ी हुई है। आप अपना हमेशा बेस्ट देते रहिए, जो भी रिजल्ट होगा वो देखी जाएगी। बस इतना ध्यान रखिएगा, अपने अपना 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 सिर्फ और अपना हंड्रेड परसेंट आपको देना है, किसी और से आपका कोई लेना देना नहीं है। जो भी गलतियां खामियां हैं वो आज आपको समय मिला है उसको सही करने का, पर जब पेपर एग्जाम के टाइम पे जब आप बैठते हैं तो सिर्फ आपको एग्जाम देना है, उस टाइम आपको इधर उधर की कोई भी बातें नहीं सोचनी। तो इसलिए सभी ध्यान दीजिएगा, अपना बेस्ट दीजिए, जो होगा देखी जाएगी, पर इधर उधर की बातों से बिल्कुल भी अपने आप को डाइवर्ट मत कीजिएगा। All the best, take care, फिर मिलते हैं, राधे राधे।